आप अपना online earning की field में, freelancing की field में अपना career बिल्ट करना चाहते हैं आप घर बेट के पैसे कमाना चाहते हैं लेकिन आज तक आप से पैसे नहीं कमाए गए हैं आपको कोई authentic way नहीं मिला है authentic के साथ-साथ असान भी हो और आप उसको अपने mobile phone से कर सके अगर आपको आज तक ऐसा method नहीं मिला है तो मैं आपको बताने चाहरी हूँ नमबर वन authentic platform के बारे में जो अपनी category और हर लिहास से नमबर वन पर ही आता है अभी जब मैं आपको आगे बताऊंगी तो आपको उसका पता चल जाएगा यहाँ पर आप काम करके एक दिन के कम से कम 500 डालर तक भी कमा सकते हैं अगर काम की बात करूँ तो काम कोई बहुत जादा मुश्किल नहीं है बिल्कुल बच्चों माला काम है मैं आपके लिए copy-paste work लेकर आई हूँ उसके तरीके बताऊंगी के copy-paste work में आप कैसे कर सकते हैं नो डाउट वो काम लंबा है अगर आप उसको manually करते हैं तो आपको घंटो लग जाएंगे लेकिन जो तरीका मैं आपको बताऊंगी उसमें आपको बिल्कुल भी time नहीं लगेगा मिनिट्स में वो काम हो जाएगा सिर्फ आपको copy-paste करना होगा copy-paste करके भी वो काम ऐसे ही लगेगा जैसे के आपने खुद किया है अब क्या काम है? मुबाइल फोन से करना है without investment करना है बिल्कुल authentic platform से करना है और आपको इसके लिए कोई भी experience की ज़रुत नहीं है आप किसी भी country से belong करते हैं पाकिस्तान से हैं, इंडिया से हैं किसी भी country से belong करते हैं आप तब भी ये काम कर सकते हैं आप ये सोच रहोंगे कि ऐसा कौन सा काम है तो मैं बता दूं, ब्लॉगिंग भी नहीं है तो आप हैरान हो जाएंगे कौन सा काम है, उसको कैसे किया जाता है उससे 500 डॉलर तक दिन के कैसे कमाए जाएंगे 500 डॉलर means कि आप लाखों में daily की earning कर सकते हैं और ये कोई हवा में तीर नहीं चोड़ रही अभी मैं आपको प्रूफ करके भी निखाऊंगी तो अगर आप इंटरस्टेड हैं, घर बैटके अपने मुबाइल फोन के जिरिये, रियल वे के साथ कमाना सुआते हैं तो चलिए मेरे साथ इस वीडियो की तरह बिसमिल्लाहिर रख्मानुराहीम तो आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए एक बहुत ही असान मेतड लेकर आई हूँ एक इतना अच्छा ऑनलाइन अर्णिंग का प्लैटफॉर्म जहां पर आपको कोई अथेंटिसिटी का प्रॉब्लम नी होने वाला मतलब यह के प्लैटफॉर्म बिल्कुल जैन्वन है अब वहां पर आपने काम किस तरीके से करना है और कौन सा काम करना है और सबसे अच्छी बात कि आप किसी भी कंट्री से बिलॉग करते हैं आप तब भी यह काम कर सकते हैं और किसी भी कौने में बैटके आप यह काम कर सकते हैं और उसके बाद यह कि आपको कोई इंवेस्मेंट नहीं करनी है विदाओट इंवेस्मेंट अपने कॉपी पेस्ट वर्क करना है और जैसा कि शुरू में आपको बता दिया कि ना हम फाइवर की बात करें और आपको अच्छे तरीके से समझ वा जाए अगर समझ नहीं आएगी तो आप नहीं अच्छे तरीके से कर पाएंगे अगर अच्छे तरीके से समझना चाते हैं और काम करना चाते हैं वाकई अपने करियर के साथ सीरियस हैं तो फिर आपको इसको complete देखना पड़ेगा देखिए मेरे पास बहुत सारे ऐसे प्लैटफॉर्म्स हैं जो के मैं आपको बता सकती हूँ लेकिन वो जनुवन नहीं होते है वहाँ से कोई online earning नहीं होती है मुझे वहाँ से कोई online earning नहीं हुई होती जिसके ओपर अगर आप काम करें तो आपको वहाँ से return मिलता है अब ये आप पे depend करता है कि आप उसमें अपनी कितनी efforts put करते हैं जिसके बाद आपको जो है वहाँ से result मिलना शुरू होता है मेरा काम है आपको अच्छे तरीके से बताना, सिखाना, समझाना अब करना आपका काम है, ये आप पे depend करता है जिसके जादा effort put करेंगे, जितना जादा smart work से काम करेंगे उतना ही जादा आप वहाँ पर grow कर पाएंगे और online earning कर पाएंगे जिसके अपने mobile phone को इस्तमाल करके कमा सकते हूं तो आप भी कमा सकते हैं, आप भी किसी से कम नहीं है तो चलिए वीडियो को शुरू करते हूं और मैं आपको सिखाती हूं आपने किस तरीके से काम करना है तो यहां से देखें सबसे पहले मैं Google पे आ गई हूं और यहां पर मैंने लिखा है Google News यह Google News की ओफिशल वेबसाइट आ रही है इसको मैंने यहां से ओपन कर लेना है जैसे मैं इसको ओपन करती हूं यह वाला पेज मेरे सामने आ जाता है थोड़ा सा यह लोड होने में टाइम लेता है तो यहां पर देखिए मेरे सामने तमाम नियूज आ रही है जो के अभी Google News की ओपर पड़ी है बेसिकली यह नियूज नहीं है इनको हम आर्टिकल कह सकते है अब आपने यहां पर काम कैसे करना है सबसे पहले आपने यहां पर कस्टुमाइज पर आके यहां से अपने टॉपिक्स को कस्टुमाइज कर लेना है जिन topics के उपर आप काम करने जा रहे हैं वो आपकी मर्जी के हिसाब से सकते हैं कोई सबी आप रख सकते हैं जैसे यहाँ आप देख रहे हैं मैंने स्लेक्ट किया है वर्ड है economy, environment, jobs, vehicle, business और उसके बाद यह मैंने कर लिया है finance तो इस तरीके से आपने भी हर category में हर topic में अपने specific topics को select कर रख लिया है जैसा कि यहाँ पर मैंने आपके सामने कर लिया है उसके बाद आप जैसे यहाँ पर नीचे scroll down करेंगे आपके सामने जो है save को option आजाएगा जैसे कि मैं अभी आपको यह select करके दिखाती हूँ यहाँ से देखिए मैंने यह social sciences कर लिया है इसके लावा education news आरी है lifestyle news आरी है और science news जो भी आपको अच्छा लगे आप वो करके यहाँ से save and close पे click कर दीजिए जैसे आप करेंगे यहाँ पर यह थोड़ा सा लोड़ोने में टाइम लेगा और यह देखिए यहाँ पर your topics में हमारे पास आगया world economy और इसके बाद मैं scroll down करती हूँ तो यहाँ पर देखिए jobs, vehicle, business यह वो ही वाली categories आरी है सारी इसके बाद मैं थोड़ा सा और scroll करती हूँ तो यहाँ पर देखिए personal finance, finance और technology यह वो ही है जो अभी मैंने आपके सामने select की है अब let's suppose यहाँ से मैं एक news को open कर लेती हूँ यहाँ पर देखिए मैंने यह एक news को open किया है यहाँ पर देखिए यह पूरा एक article लिखा हूँ है, images भी यूज की गई है और article भी बहुत अच्छे अंदाज में लिखा हूँ है अब आपने क्या करना है, बहुत ही असान काम है जैसा कि मैंने आपको बताया था, आपने सिरफ copy और paste करना है यहाँ से मैंने यह सारा का सारा article उठाया, इसको मैंने copy किया copy करने के बाद मैं again Google में आ गई और यहाँ पर मैंने लिखा है spin boot यहाँ पर देखिए यह website आपके सामने आ रही है, यहाँ पर आपने click करना है जैसे आप यहाँ पर click करेंगे यह वाला page आपके सामने आ जाएगा, official website यहाँ पर open हो जाएगी यहाँ पर देखिए आपके सामने यह पेस्ट एक्स का option आ रहा है, अभी आपने जो copy किया है, आपने simply यहाँ पर click करके उसको paste कर देना है जैसे आप करेंगे यहाँ पर देखिए उपर लिखावार है कि 10,000 words यहाँ पर पेस्ट कर सकते हैं, जिसमें से हमने तकरीबन 1,000 के करीब की है अब यहाँ पर basic spin का option आ रहा है, यहाँ पर मैंने click करना है, यह हमारे article को basically rewrite कर देगा, हमने अपने article को rewrite करना है सिरफ और सिरफ आपका यह काम है, आपने different news उठानी है, जो आपको अच्छी लगे, spin board पे आना है, और यहाँ पर आके इसको rewrite कर देना है, यह बिल्कुल उस तरीके से लिख देगा, कि जैसे बिल्कुल नया लिखा गया है, ठीक है, अगर आप खुद इसमें कुछ addition करना च कर सकते हैं, जब आपको प्लेजिरिसम से बचना होता है, इनी वर्स के जिरिए एक दो संटेंस को एड़ करके, एक दो को डिड़क करके, आप जो राइटिंग कर लेते हैं, असानी सो जाती है, उसके आपको कोई copyright या प्लेजिरिसम नही आती है, और यहां पर देखिए, य यहां पर मैने क्या करना है, यहां पर मैने उस टेक्स्ट को पेस्ट कर रिए जो के मैने गुगल नीज से उठाया था, जो मैने सपिन करने से पहले वाला जो मेरा टेक्स था, मैने वो पर कॉपी किया है, उसके बाद, I am not रबोर्ट क्लिक करके नीचे यहां पर देखिए यहां पर आपने क्लिक करना है थोड़ी सी देर इसमें लगेगी और यह आपको जो है वो स्कैन करके बता देगा कि आपने कोई यहां पर चीटिंग किया या नहीं किया और यह जो आपको रिजल्ट्स प्रोवाइड करेगा व तो आप नहीं लेकर चल सकते हैं रेड लाइन में आ रहा है और युणीख जो वह 17% है अब आप यह सोच रहोंगे कि हमने तो सारे के सारा हुठाय है तो यह युणीख 17 % क्यों आ रहा है यह अगरा है क्योंकि हमने पूरा पूरा आर्टिकल है वह ने उठाया है सिर्फ एक प यहां से चेक प्लेजरियरिजम के उपर आपने पर क्लिक करना है जैसे क्लिक करेंगे थोड़ी दिर लगेगी यह लोड़ होने में टाइम लेगा यहां पर डिफरेंट एड्स वगरा चलते रहेंगे आपको कुछ भी चेर चार्ड करने की जड़ोत नहीं है कि थोड़ी दिर म कोई मैंने लिखके ब्लॉग इंया और नहीं आपने और यह थोड़ लोग करना ला भाला यह उस्ते स्रफ यहां आहीं ब्लॉग से और फिल्वाइट को के तुम कन्या अरिगर को भी यहां बिद्क्र भी लोग को भी दोगई हैं। ऐस यहां यहां को सम्म्य चार्म पर आप Country News, यह नीचे मेरे सामने option आगया है, यहां पर देखिए यह वेबसाइट का लिंक आगया है, मैंने इसको simply यहां से open कर लेना है, जैसे ही मैं यहां पर क्लिक करती हूं, यहां बर आपके सामने नजर आ रही है, इस वेबसाइट की पुरी डिटैल है, यहां पर इन्वार्मेंट के बार मैं, इन्मल्स के बारे मिं डिटैल बताएगा हैं, इन के बारे में न्युज पब्लिश की जाती है पर आपने क्लिक करना है, यहां पर देखिए About Us को का उप्शन आ रहा है, यहां पर आपने क्लिक करना है और अबाउट Us में पिर यह राइड साइट पर आपको एक और अप्शन मिलेगा, Submission Guide Line का, यहां पर आपने क्लिक करना है, जैसी आप इस पेज की आपर आएंगे, सब से और यहां पर यह दिखिये क्या के रहे हैं, we pay on publication, कितना दे रहे हैं, between 0.5$ to 1.5$, एक word का आपको आधा दॉलर से लेके, 1.5$ तक दे रहे हैं, एक लवज लिखने का, ठीक है, और यह डिपेंड करता है किस पे writer के experience पे, आपके experience पे, और जो चेक कर रहो होगा उसके experience पे, आपर इनोंने टॉपिक्स बताए हैं, और इसके लावा यह कि उन टॉपिक्स में, आपको उन-कॉनसे areas को cover कर सकते हैं, उनके बारे में जितनी news आपके पास हैं, आप उनको दे सकते हैं, और देने के लिए भी इनोंने जो words बताया हैं, वो कितने बोले हैं, 200 लफ्स से लेक हैं, वहां पर आपने उस news के हवाले से उस email पर आपने आर्टिकल सेंड कर देना है, और यह response करते हैं, आपको respond करेंगे, आपका आर्टिकल पसंद आता है, आपसे बार बार लिखवाएंगे, ठीक है, इसके लावा अगर आप ऐसे लिखते हैं, तो यहां पर देखिए, और आपने fixed rate रखे हैं, $400 रखे हैं, $400 means a lot, अगर आप एक दफ़ा सिर्फ एक यहां पर सिलेक्ट हो जाते हैं, आप इनको आर्टिकल लिख के देते हैं, आप यह सोचिए, यहां से कितनी earning करेंगे, ठीक है, अभी यह सिर्फ मैं आपको एक बता रही हूं, इस तरह से मैं आप 100 plus, वेब साइट के बारे में, पताने वाली हूं, उन कंपनी को जा के सर्च कीजेगा, जो आपको अच्छी लगे, उनके आपने अपने अपने अप्लाई करना है, ऐसा हो ही नहीं सकता, फिर कि आपको किसी एक कंपनी की तरफ से भी रिस्पांस नहीं आए, आप हम इशा र कंपनी मिलेंगी, तो क्या कहीं से भी नहीं आएगा, आपको रिस्पांस लाजमी आएगा, लेकिन आपको इसके लिए काम करना पड़ेगा, ये वेब साइट बनी ही सिर्फ इसलिए होती है, कि ये आर्टिकल ले से के, दिन के ये सेंक्रों की तादाद में पोस्ट करती हैं और पोस्ट करने के लिए, ये खुद आर्टिकल्स नहीं लिख रही होती है, उनको न्यूस पो अथेंटिक नहीं मिलती है, तो आपका काम सिर्फ ये है, आपने अच्छी अच्छी न्यूस उठा के उनको रिराइट करके इन कंपनी को देना है, ताकि ये अपने ब्लॉक के ये अच्छी नहीं तो मैंने इसको कॉपी किया और सिम्प्ली यहां पर सब्जेक्ट मैं आके इसको पेस्ट कर देना है, अब इसके बारे में जो मैंने न्यूस रिराइट की है, जो मैंने न्यूस रखी है, लेट सब्स्पोज वो यही वाली न्यूस यही आपको बताई है तो सिम्प्ली यहां से नीचे का ऑप्शन आ रहा है, यहां से मैंने कॉपी करने, कॉपी करने के बाद यहां यह पांच Sे साथ मिनट में आप सानी से कर सकते हैं जूइस ढूंटना, रि रुना, इसको स्पिन करना उसके बाद यह उनको सेंड कर देना अब यहां से अगर आपको ऑमने सेट करना चाहते हैं कोई हमिज आप नेचे देख रहे हैं गेट पेट तू राइट लिखा वार यहां पर आपने क्लिक करना और यहां पर देखिए आपको कहे रहे हैं 101 साइट्स जो आपको पे करती हैं पचास दॉलर से लेके थेन हजार दॉलर तक पर ब्लॉक पॉस्ट का एक पोस्ट पे आपको 500 तॉलर 400 डॉलर वो डिपेंड करते है आपके आपको इतना मिल सकते है यहां पर मैंने सक्रोल डाउन किया यहां पर इनों वेबसाइट बता दी है और कौन सी वेबसाइट कितना पे कर रही है वो भी इनोंने आगे लिखा हुआ है आप यहां पर सर्च कीजिए और इनकी डिटेल इनकी अर्टेन्मेंट में जासे यह देख एक्ठेल उनकी आपको इसी के बारे में बचाया है तो इस तरीके से आपने डिफेंड वेबसाइट को निकाल के और इनकी रिसर्च करना है उनके एमेल अड्रेस को पारिया जैसे यहां पर देखिए जॉक्सा अरा है आप्धैश से content उठाना है उसको rewrite करना है और उसके बाद आपने उसको company को submit करवा देना है hundred से जादा मैंने आपको companies दिखा दी है hundred से जादा मैंने आपको websites दिखा दी है तो क्या इन 100 websites में से किसी एक website को भी आपका article पसंद नहीं आएगा ज़रूर आएगा क्योंकि ये companies बनी वी ही सी लिए है ये website इसी लिए ही बनी गई है कि आप जैसे लोगों से freelancer से articles लें उनको publish करें काम बिलकुर भी मुश्किल नहीं है लेकिन company जो है website जो है वो daily की वहाँ पर जब hundred hundred post करेगी तो उसके लिए possible नहीं है कि वो खुद से write करें तो उसके लिए वो अच्छे अच्छे freelancers को ढूंती है आपके और मेरे जैसे अगर उनको हमारा content पसंद आता है तो वो हमसे एकदफ article नहीं लिखवाते हैं फिर वो हमसे बार बार लिखवाते हैं और rates मैंने आपको proof के तोर पे दिखा दिगे हैं जो company ने mention किये हैं वही वाले हैं आप similar way पे जाके इन companies के बारे में detail भी देख सकते हैं कि यहां पर कितनी traffic आती है और यह कितनी authentic है I hope यह वीडियो आप के लिए काफी valuable रही है और आपने सीख लिया है लाजमी इसको try कीजिएगा कोशिश कीजिएगा मुश्किल नहीं है बिलकुल भी लेकिन अगर आप थोड़ा सा काम करेंगे और फिर कहीं पर stuck हो जाएंगे और फिर उसको छोड़ देंगे और फिर किसी अच्छा काम नहीं किया था जिसकी वएसे हमारी online earning नहीं हो पाई अगे इतनी effort के बाद ऐसा होई नहीं सकता कि आप वहां से ना कमा पाएं हर चीज में हर जगा पर competition होता है और competition काई मज़ा होता है अगर competition नहीं है तो game खेलने में मज़ा नहीं आएगा और पैसा कमाना भी एक game है चलिए बाते काफी हो गए इंशाला जिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजगा अल्ला हाफिज